Hello friends, you welcome in Sabka college. So friends, आज का हमारा टॉपिक है what is do while loop in C. किसी के अंदर do while loop क्या होता है। गाइज, इससे पहले वाले वीडियो के अंदर मैंने आपको for loop and while loop बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, do while loop क्या होता है उससे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि loops क्या होता है। देखिए, आपके पास एक पॉइंट है, ठीक है, एंड इस पॉइंट से आपने चलना स्टार्ट किया एंड आप चलते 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 दोबारा इस पॉइंट पर आ गए, ठीक है फ्रेंड्स। ये था आपका एक राउंड, ये क्या था आपका एक राउंड। आपने एक राउंड लगाया पूरे ग्राउंड का, एक ही पॉइंट से आपने स्टार्ट किया एंड आपने इसी पॉइंट पे एंड कर दिया, ठीक है। अब, अब यही काम आप बार-बार कर रहे हैं, कब तक कर रहे हैं? जब तक आप थक नहीं रहे, ठीक है। इसी काम को आप बार-बार कर रहे हैं, आपने दूसरा राउंड लगाया, तीसरा राउंड लगाया, चौथा राउंड लगाया एंड पांचवें राउंड पे आप क्या हो गए, थक गए, ठीक है। पांचवें राउंड पे आप थक गए तो क्या आप सिक्स राउंड लगा सकेंगे? नहीं लगा पाएंगे। तो इसी वजह से लूप क्या होता है, लूप एक ही काम को मल्टीपल टाइम्स करना क्या कहलाता है, loops कहलाता है। एंड ये loops कब स्टॉप करते हैं, हम किसी एक ऐसी कंडीशन पे स्टॉप करते हैं जिसके बाद हम अपना लूप आगे नहीं चला सकते, ठीक है। उसी तरीके से इसी लॉजिक को हम यूज करके अपने do while loop का यूज करते हैं अपने सी प्रोग्राम के अंदर। तो देखिए फ्रेंड, जिस तरीके से मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा उस तरीके से ही आपको अपने एग्जाम के अंदर लिख के आना है, जो कि आपके नोट्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे एंड इन्हीं नोट्स को आप अच्छे से याद करेंगे एंड अपने एग्जाम में लिख के आएंगे। फ्रेंड्स, जो ये चार पॉइंट है, मेनली आपको ये चार पॉइंट ध्यान में रखने हैं क्योंकि पूरा do while loop इन्हीं पे डिपेंड करता है। तो चलिए देखते हैं चार पॉइंट क्या है। फर्स्ट पॉइंट हमारा, the do while loop is used to repeat a part of code until a specified condition is fulfilled. क्या बोल रहा है कि जो do while loop है वो क्या करता है, किसी पार्ट ऑफ कोड को, मतलब एक कोड का छोटा सा पार्ट है उसको रिपीट करेगा। कब तक रिपीट करेगा? जब तक आपकी कोई कंडीशन फुलफिल होती रहेगी। जैसे मैंने यहाँ पे एग्जांपल दिया आपको कि आप राउंड कब तक लगा रहे हैं, जब तक आप थक नहीं रहे, और थक जाने पे क्या करेंगे, आप अपने राउंड को स्टॉप कर देंगे, ठीक है। तो ये जो कंडीशन है कि थकना, तो थकना एक कंडीशन है एंड इसी कंडीशन पे हम क्या कर रहे हैं, अपना जो लूप है उसको स्टॉप कर रहे हैं। एंड जब तक आप नहीं थकेंगे, जब तक ये वाली कंडीशन फुलफिल होती रहेगी, तो क्या करेंगे, आप राउंड लगाते रहेंगे। तो इसी चीज से आप समझिए कि do while loop क्या करता है। Do while loop किसी पार्ट ऑफ कोड को रिपीट करता है एंड रिपीट कब तक करेगा, जब तक कोई स्पेसिफिक कंडीशन आपकी फुलफिल होती रहेगी, ठीक है। सेकंड पॉइंट पे बात करते हैं, it is an exit control और post tested loop. Exit control क्या होता है? देखिए फ्रेंड्स, एग्जिट कंट्रोल का मतलब क्या होता है कि ये जो आपका लूप है उसमें जो कंडीशन है वो कब चेक हो रही है, वो एग्जिट के टाइम पे चेक हो रही है। जैसे मैंने आपको बताया कि आप ये राउंड लगा रहे हैं, ठीक है, आपने एक राउंड लगाया एंड उसके बाद लगाने के बाद आपने क्या कंडीशन चेक की कि भाई आप जो है वो थक रहे हैं नहीं थक रहे। मतलब आपने एक राउंड लगाया फिर आपने कंडीशन चेक की है, ये नहीं कि आप पहले ग्राउंड पे आए आपने कंडीशन चेक की कि आप पहले से थके हुए हैं या, आ, मतलब ठीक है, तो आपने ये नहीं किया। आपने क्या किया, पहले आपने आते ही एक राउंड लगाया, उसके बाद आपने देखा कि आप थक गए हैं या नहीं थके हैं। इसका मतलब क्या है कि जब आप एग्जिट करने वाले हैं लूप से, ठीक है। जब आपका राउंड कंप्लीट हुआ है, जब आप एग्जिट करने के लिए जब आप चलने वाले हैं तो आप दोबारा कंडीशन चेक करेंगे कि मैं थका हुआ हूँ या ठीक हूँ। तो आप ठीक हैं तो दोबारा राउंड लगाएंगे, थक गए तो आप एग्जिट ले लेंगे। तो ये एक एग्जिट कंट्रोल लूप है। और पोस्ट टेस्टेड लूप का मतलब कि ये मतलब पहले काम करेगा उसके बाद टेस्ट होगा। The test condition is check after executing the body of loop. इसने बोल दिया कि जो टेस्ट कंडीशन है वो कब चेक होगी, after executing the body of the loop. पहले आपका लूप की जो बॉडी है वो एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद क्या करेंगे आप अपनी जो कंडीशन है वो चेक करेंगे। जैसे मैंने आपको यहाँ बताया, पहले आप एक राउंड लगाएंगे, उसके बाद आप यहाँ पे कंडीशन चेक करेंगे, ठीक है। वो जो पॉइंट है वो क्या है, the statement inside the do while loop are always execute at least once. जो आपका do while loop की जो बॉडी है वो गाइस एक बार तो पक्का ही एग्जीक्यूट होगी, मतलब एक बार तो आपका कोड एग्जीक्यूट होगा ही होगा। ये क्या है खासियत आपके do while loop की, ठीक है। while loop के अंदर क्या है कि आपकी पहले कंडीशन चेक होगी, उसके बाद आपका लूप बॉडी एग्जीक्यूट होगा। लेकिन इसके अंदर सबसे पहले लूप बॉडी एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद कंडीशन चेक होगी। इसको हम अच्छे से समझेंगे एक एग्जांपल के साथ, ठीक है। रिगार्डलेस ऑफ द कंडीशन, चाहे आपकी कंडीशन यहाँ पे वैलिड हो चाहे नहीं हो, एक बार तो आपका जो लूप की बॉडी है वो क्या होगी, एग्जीक्यूट होगी ही होगी, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपको समझ आया। अभी हम बात करते हैं इसके सिंटेक्स की। देखिए syntax of do while loop का क्या है, सबसे पहले हम एक कीवर्ड लिखते हैं अपने वीएस कोड या किसी भी टेक्स्ट एडिटर के ऊपर, डू. डू कीवर्ड क्या है, ये आपको बताता है कि आप do while loop का यूज करने वाले हैं। सो डू कीवर्ड के बाद आप करली ब्रैकेट का यूज करेंगे एंड जहां पे आप करली ब्रैकेट बंद करेंगे उसके बीच में जो भी स्पेस ही खाली है उसके अंदर आप जो भी कोड लिखेंगे वो क्या है, आपके do while loop की बॉडी है, ठीक है। यही कोड आपका एग्जीक्यूट होगा। देन क्या होगा, आप लिखेंगे वाइल नाम का कीवर्ड एंड उसके बाद राउंडेड ब्रैकेट के अंदर क्या लिख देंगे, अपनी टेस्ट कंडीशन, ठीक है फ्रेंड्स। ये टेस्ट कंडीशन क्या होगी आपकी, चेक होगी। तो इस तरीके से हम बात कर सकते हैं यहाँ पे, इसको मैं इरेज कर देता हूँ एक बार। सो अभी हम देख सकते हैं क्या, देखिए सबसे पहले आपने क्या किया, करली ब्रैकेट के अंदर आपने लूप की बॉडी लिखी। तो आप सबसे पहले लूप के अंदर आए, आपने क्या किया, इस बॉडी को एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है। एग्जीक्यूट करने के बाद जब आप बाहर निकल रहे हैं तो आपने क्या की, कंडीशन चेक की। अगर आपकी कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो जाती है तो आप दोबारा अपने लूप के अंदर आ जाते हैं, दोबारा ये बॉडी एग्जीक्यूट करते हैं। अगर आपकी बॉडी फॉल्स हो जाती है तो आप सीधा क्या कर जाते हैं, एग्जिट कर जाते हैं। आप दोबारा यहाँ पे लूप के अंदर दोबारा आएंगे ही नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। ये क्या था आपका while loop, sorry do while loop. And यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस की कि ये डू का जो, डू के बाद जो आपकी करली ब्रैकेट है उसके अंदर आपका एक बार तो ये कोड एग्जीक्यूट होगा ही होगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी कंडीशन चेक नहीं हो रही। यहाँ पे सीधा आप लूप के अंदर आ रहे हैं एंड कोड को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उसके बाद आपकी कंडीशन चेक हो रही है। तो क्या करने वाले हैं, सबसे पहले आपकी क्या होगी, लूप की बॉडी एग्जीक्यूट होगी, देन आपकी कंडीशन चेक होगी। मतलब कि आपका एक बार कोड जो लूप की बॉडी के अंदर जो कोड लिखा है वो एग्जीक्यूट होगा ही होगा, ठीक है फ्रेंड्स। एंड अभी हम बात कर लेते हैं एक छोटे से एग्जांपल की, उससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, कंप्लीटली आप समझ जाएंगे कि do while loop कैसे काम करता है। देखिए मैंने एक प्रोग्राम लिखा है, हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करना है। मेरे को कितनी बार प्रिंट करना है हेलो वर्ल्ड को, मेरे को चार बार प्रिंट करना है, ठीक है।
तो देखिए, मैंने यहाँ हैशटैग इंक्लूड एसटीडीआईओ अपनी हेडर फाइल लिख दिया है। इंट मेन मैंने मेन फंक्शन बनाया है। देन मैंने एक इंट आई नाम से एक वेरिएबल डिक्लेयर किया जो क्या है, मेरा इनिशियलाइजेशन वेरिएबल है। इनिशियलाइजेशन का मतलब आप कहाँ से लूप स्टार्ट कर रहे हैं, आप जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, वन से स्टार्ट कर रहे हैं, टू से स्टार्ट कर रहे हैं, इस तरीके से क्या कर देंगे आप इनिशियलाइज कर देंगे कि आप कहाँ से अपने लूप को एग्जीक्यूट करने वाले हैं, ठीक है। वो मैंने स्टार्ट कर दिया कि यहाँ जीरो से। उसके बाद मैं लगाता हूँ do while loop को। डू उसके अंदर लिखता हूँ मैं डू, डू के बाद करली ब्रैकेट, करली ब्रैकेट के बाद मैं लिखता हूँ print F hello world, and then मैं आई को क्या कर देता हूँ, एक इंक्रीमेंट दे देता हूँ, मतलब आई के अंदर एक प्लस कर देता हूँ। आई प्लस प्लस का मतलब क्या होता है, I equals to I plus one, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे हम कंडीशन चेक करेंगे। हमारी कंडीशन क्या ली हमने, I is less than three. I जब तक थ्री से छोटा है जब तक हम क्या करेंगे, हेलो वर्ल्ड को प्रिंट कराएंगे। तो चलिए इसको ड्राई रन करके देखते हैं एंड देखेंगे कि हमारा जो कोड है वो क्या करता है। सो केस वन के अंदर क्या हमारा फर्स्ट केस, फर्स्ट केस में आई की वैल्यू कितनी है, जीरो है, ठीक है। फर्स्ट केस में आई की वैल्यू हमारी क्या है, जीरो। तो कंडीशन क्या चेक, आई की वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो do while loop के अंदर क्या करेंगे, प्रिंट एफ हेलो वर्ल्ड कर देंगे, क्योंकि हम सीधा लूप के अंदर आए, लूप के अंदर आकर देखा हमने प्रिंट एफ हेलो वर्ल्ड, क्या कर देंगे, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब क्या कर देंगे, आई को हम एक बढ़ा देंगे, आई प्लस प्लस करने पर। अब सेकंड केस के अंदर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू हो जाएगी two, I equals to two, sorry I equals to one होगा। सेकंड केस में आई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वन, क्योंकि जीरो के अंदर प्लस वन करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा वन। सो अब क्या होगा, हमारी कंडीशन चेक होगी कि i is less than three, कि जो आई है वो थ्री से छोटा है। अभी आई कितना है हमारे पास, वन है, वन is less than three, आप क्या बोलेंगे, ट्रू। ये क्या है, ट्रू है। ट्रू होने पर आप अगेन क्या कर देंगे, हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर देंगे, ठीक है। आप क्या हुआ यहाँ पे आई कंडीशन चेक की, कंडीशन चेक करने के बाद आपकी कंडीशन ट्रू हुई तो आप दोबारा इसको हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर देंगे एंड दोबारा आपका आई क्या हो जाएगा, प्लस प्लस हो जाएगा। थर्ड केस के अंदर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी two, so two is less than three, हाँ guys two is less than three, तो आप क्या कर देंगे, अगेन हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर देंगे, ठीक है। And again hello world print करने के बाद आप क्या करेंगे, आई को दोबारा प्लस प्लस करेंगे। सो फोर्थ केस के अंदर क्या होगा आपका, आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री। तो कंडीशन चेक होगी three is less than three, क्या थ्री थ्री से छोटा है, आप बोलेंगे फॉल्स। फॉल्स होते के साथ क्या कर देंगे, आप अपने कोड से बाहर आ जाएंगे एंड रिटर्न कर देंगे जीरो। रिटर्न जीरो का मतलब क्या है, कंपाइलर आपका पता लगा लेगा कि आपका जो कोड है वो कंप्लीट हो चुका है एंड आपने यहाँ क्या किया, तीन बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर दिया। एक बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ, दूसरी बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ, तीसरी बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट हुआ, ठीक है फ्रेंड। इस तरीके से हमने तीन बार हेलो वर्ल्ड प्रिंट कर लिया अपने do while loop से। इस कोड को आप अपने वीएस कोड या किसी भी टेक्स्ट एडिटर पर रन करके देखिए, उससे क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आपका जो प्रोग्राम है वो किस तरीके से रन कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। अभी बात करते हैं हमारा do while loop किस तरीके से काम करता है। तो एक फ्लो चार्ट के जरिए मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ आपके do while loop को। देखिए do while loop की क्या है, सबसे पहले do while loop start हो रहा है। स्टार्ट होने पर क्या करेंगे, आप एग्जीक्यूट कर देंगे लूप की बॉडी, क्योंकि मैंने कहा था एक बार लूप की बॉडी आपकी एग्जीक्यूट होगी ही होगी। आपने लूप की बॉडी एग्जीक्यूट कर दी, उसके बाद क्या करेंगे, आप कंडीशन को चेक करेंगे। कंडीशन चेक करने पे आपके दो केस बनते हैं, एक बनता है आपका फॉल्स, एक बनता है आपका ट्रू। तो देखिए आपने यहाँ पे लूप की बॉडी एग्जीक्यूट की, उसके बाद टेस्ट कंडीशन चेक की, उसके बाद आप कहाँ गए, फॉल्स वाली लाइन पे। मान लीजिए आपकी टेस्ट कंडीशन फॉल्स निकली, फॉल्स होते ही क्या कर देंगे, आप अपने लूप को एंड कर देंगे, ठीक है, आपका लूप बंद हो जाएगा। अगर आपकी जो बॉडी है वो ट्रू हो गई, ट्रू होने पर दोबारा आप क्या करेंगे, अपने लूप की बॉडी को एग्जीक्यूट कर देंगे एंड एग्जीक्यूट करने के बाद आप दोबारा टेस्ट कंडीशन पे आएंगे एंड टेस्ट कंडीशन दोबारा चेक होगी। अब दोबारा देखेंगे कि फॉल्स है या ट्रू, मान लीजिए फॉल्स हुई तो दोबारा लूप को एंड कर देंगे एंड ट्रू हुई तो आप क्या करेंगे, अब दोबारा आ जाएंगे अपने एग्जीक्यूट लूप बॉडी के ऊपर। तो इसी तरीके से आपकी जब तक आपकी ये ट्रू रहेगी आप क्या करते रहेंगे, इस वाली बॉडी को एग्जीक्यूट करते रहेंगे, इस वाली बॉडी को एग्जीक्यूट करते रहेंगे एंड फॉल्स होते के साथ क्या कर जाएंगे, आप लूप से बाहर आ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये था आपका कंप्लीट स्ट्रक्चर, किस तरीके से आपका जो do while loop है वो काम करता है। सो इन्हीं स्टेप को हम थोड़ा देख लेते हैं किस तरीके से हमने इन स्टेप को लिखना है अपने एग्जाम के अंदर। सो देखिए, the working of do while loop is explained below, इस तरीके से आप अपने पेपर के अंदर लिख के आएंगे। So when the program control first come to do while loop, जो आपका प्रोग्राम है वो सबसे पहले do while loop के अंदर आता है। The body of the loop is execute, आपकी जो बॉडी है लूप की वो एग्जीक्यूट हो जाएगी and then test condition expression is check, उसके बाद आपकी टेस्ट कंडीशन चेक होगी। Unlike other loop where the test condition is check first, due to the property the do while loop is also an exit control loop. देखिए इसने बोला है कि जो आपके बाकी loops हैं जैसे for loop हो गया, while loop हो गया, उसके अंदर क्या होता है, आपकी टेस्ट कंडीशन पहले चेक होती है, ठीक है। और जो do while loop की मेनली यही प्रॉपर्टी है क्या, कि जो आपकी कंडीशन है वो आपकी एक बार कोड एग्जीक्यूट होने के बाद चेक होगी, मतलब एक बार आपका कोड एग्जीक्यूट होगा ही होगा। अब सेकंड वाले पॉइंट पे आते हैं, when the test condition is true, जब, जब आपकी टेस्ट कंडीशन ट्रू हो जाएगी, the program control goes to the start of the loop and the body is execute once more. अगर आपकी जो टेस्ट कंडीशन है वो ट्रू होती है तो आपका जो प्रोग्राम है वो दोबारा स्टार्ट पर जाएगा एंड दोबारा लूप की बॉडी को एग्जीक्यूट कर देगा। इस लाइन का ये मतलब है। थर्ड पॉइंट पे आते हैं, the above process repeat till the test condition is true. ये जो सेकंड वाली कंडीशन है ये आपकी प्रोसेस होती रहेगी, कब तक प्रोसेस होती रहेगी, जब तक आपकी टेस्ट कंडीशन ट्रू है। अगर आपकी when the test condition evaluated as false, अगर आपकी टेस्ट कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो क्या करने वाले हैं आप, program control move on the next statement, जो आपका प्रोग्राम है तो आपकी नेक्स्ट स्टेटमेंट में मूव कर जाता है after the do while loop, आपके do while loop complete होने के बाद। अभी देखिए, हाँ तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा do while loop कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड गाइस इस चीज की गारंटी मैं लेता हूँ कि जो आपकी university exams है उसके अंदर आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much.